प्यारे दोस्तों, एक बार फिर आप सभी को स्वागत है आपके अपने favourite YouTube channel Nanda nursing live में। दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी एक नए अपडेट लेके आए हैं नर्सिंग रिक्रूटमेंट से जुड़े। सो, ये सेंट्रल गवर्नमेंट का ही रिक्रूटमेंट है प्यारे दोस्तों, जो department of atomic energy Raja Raman centre for advance technology की ओर से निकाली गई है कि कुछ नर्सिंग वैकेंसी। तो इसका लास्ट डेट है ऑनलाइन अप्लाई करने का 17 मई 2022 है प्यारे दोस्तों। तो आप लोग यदि इच्छुक है एंड इसी के बारे में डिटेल्स जानना चाहते हैं तो जल्द से जल्द वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड SHARE कर दीजिएगा। एंड फर्स्ट टाइम चैनल देख रहे हैं तो चैनल को जरूर SCBRIBE करके पास में जो बेल आइकन है उसके ऊपर प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन में दबा दीजिए, ताकि आने वाले समय पे जितने भी nursing recruitment related video video update channel में अपलोड होते होते आप लोग को सारे नोटिफिकेशन मिलते रहेगी। तो ज़रूर चैनल को SCBRIBE कर दीजिए। तो देखिए, eligible candidates to fill up the following post in Raja Raman centre for advance technology RRCAT Indore MP. So Indore MP के लिए ये पोस्ट है एंड ये सेंट्रल गवर्नमेंट वैकेंसी है। तो मेनली हम लोग डायरेक्ट चलते हैं नर्सिंग वाला वैकेंसी की तरफ। तो प्यारे दोस्तों देखिए, पोस्ट कोड बी वन जो है नर्स वाला वैकेंसी है, हम लोग का नर्सिंग वाला वैकेंसी है एंड नंबर पोस्ट है, एक ही पोस्ट निकाली गई है रिजर्व फॉर एसी कैटेगरी के लिए। एंड इसके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन रखा गया है twelfth standard and diploma in nursing midwifery, जो तीन साल का कोर्स होता है, plus valid registration as nurse from central और state nursing council in India. यानी कि इंडिया के हर एक कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए ये पोस्ट, इस ये जो पोस्ट है इसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जीएनएम हो या बीएससी नर्सिंग हो, इन लोग के पास यदि नर्सिंग रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होगा तो आप लोग एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। तो प्यारे दोस्तों, आप लोग यदि इच्छुक है तो ज़रूर अप्लाई करिए, क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट वैकेंसी है। एक पोस्ट क्यों ना आप आप लोग का फेवर में जाएगा या आपके लॉक में जाएगा, ये एक ही पोस्ट है। एक ही पोस्ट होते हैं तो भी ये इम्पोर्टेंट वैकेंसी, इम्पोर्टेंट पोस्ट है, क्योंकि ये परमानेंट वैकेंसी है। तो प्यारे दोस्तों, और भी दिया है एलिजिबिलिटी कि nursing a certificate with three years experience in hospital और nursing assistant class third and above from arm forces, तो ये वाला लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि इसमें कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा है बीएससी नर्सिंग के लिए एंड जीएनएम वाला लोग के लिए। यदि आप लोग फ्रेशर है, पास आउट किए हैं अभी अभी एंड तीन साल का कोर्स किए होंगे या बीएससी नर्सिंग का जो चार साल का कोर्स किए होंगे तो अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी स्टेट से नर्सिंग रजिस्ट्रेशन रजिस्टर हुआ होगा तो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो इसी के लिए सिलेक्शन प्रोसीड्योर क्या रखा गया है, चलिए जानते हैं डिटेल्स। तो स्टेज वन एंड स्टेज टू रखा गया है। स्टेज वन में रखा गया है प्यारे दोस्तों प्रीलिमिनरी टेस्ट होगा एंड ये जो प्रीलिमिनरी टेस्ट में होगा आप लोग का, देखिए मैथमेटिक्स का ट्वेंटी क्वेश्चन एंड साइंस का twenty question and general awareness का टेन क्वेश्चन, यानी कि कुल मिला के फिफ्टी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा एंड चार ऑप्शन रहेगा आप लोग के लिए एंड वन आवर का ड्यूरेशन रहेगा एग्जामिनेशन के लिए। And three marks for each correct answer, तीन मार्क मिलेगा ईच करेक्ट आंसर के लिए and one mark will be deducted for each incorrect answer. So wrong answer बनाएंगे तो एक मार्क डिडक्ट हो जाएगा, नेगेटिव मार्किंग है। तो प्यारे दोस्तों, lowest cut off in stage one shall not be fixed below thirty percent. So thirty percent से ज़्यादा आप लोग को लाना पड़ेगा। लोएस्ट थर्टी परसेंट होगा तो आप लोग एलिजिबल नहीं होंगे सेकेंड एडवांस टेस्ट के लिए। तो स्टेज टू एडवांस टेस्ट में जो है all candidates screen in stage one will in undertake an advance test in nursing trade trade and the test will be comprise multiple fifty multiple choice question, choice for four answers and four option रहेंगे एंड टू आवर्स ड्यूरेशन रहेगा आप लोग के लिए and three marks awarded for each correct answer and one mark deducted for each incorrect answer. So इसमें भी स्टेज टू में भी नेगेटिव मार्किंग है एंड ईच करेक्ट आंसर को मिलेगा three marks and fifty multiple choice question रहेंगे। तो प्यारे दोस्तों, ये टू आवर्स का एग्जामिनेशन रहेगा स्टेज टू का। एंड जो लोएस्ट कटअप रखा गया है बिलो ट्वेंटी परसेंट वाला लोग को नहीं लिया जाएगा, अबव ट्वेंटी परसेंट वाला लोग को लिया जाएगा। एंड प्यारे दोस्तों, stage one and stage two stage two जो है conducted on the same day में आप लोग का हो जाएगा एग्जाम। एंड स्टेज थ्री में स्किल टेस्ट होगा, ये जो final test, stage one stage two ये क्वालिफाइंग टेस्ट है। Then उसके बाद आप लोग को स्किल टेस्ट, जो लोग का हाईएस्ट परसेंटेज रहेगा वो लोग को स्किल टेस्ट के लिए लिस्ट डाउन किया जाएगा एंड स्किल टेस्ट करवाया जाएगा। And based upon the merit list prepare after stage two, stage two के बाद ही प्रिपेयर कर किया जाएगा, उसके बाद आप लोग को स्किल टेस्ट करवाया जाएगा। एंड प्यारे दोस्तों, जो candidate will have choice to answer in Hindi और English in written test and skill test. आप हिंदी में भी दे सकते हैं और इंग्लिश में भी दे सकते हैं। एंड जो candidates clearing the skill test will be shortlisted and empanel in order of merit based on the marks secure in stage two. So stage two में जितने मार्क्स सिक्योर किए होंगे उसी के बेस के हिसाब से एंड स्किल टेस्ट में जितना मार्क्स सिक्योर किए होंगे उसी के बेस हिसाब से आप लोग का सिलेक्शन शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा। तो इसी के लिए ये जो नर्सिंग वाला वैकेंसी के लिए एज लिमिट रखा गया है एटीन ईयर्स तक मिनिमम एंड थर्टी फाइव ईयर्स तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। बोले तो थर्टी फाइव ईयर्स मैक्सिमम एज रखा गया है। तो प्यारे दोस्तों, जो सैलरी रहने वाला है forty four thousand nine hundred plus usual allowances रहेगा। तो यानी कि प्यारे दोस्तों मैक्सिमम सेवेंटी फाइव थाउजेंड से एबोव सैलरी आप लोग को मिलेगा। एंड ये सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय वाला सैलरी मिलने वाला है आप लोग को। सारे अलाउंसेस मिलेगा सेंट्रल गवर्नमेंट वाला एंड उसी इंक्लूडिंग करके अबव सेवेंटी फाइव थाउजेंड सैलरी आप लोग को मिलने वाला है। एंड नेचर ऑफ ड्यूटीज, जैसे आप लोग इमरजेंसी केयर देते हैं and administration of medicine, OPD observing, recording और रिपोर्टिंग, ये सब सारा डिटेल्स आप लोग को करना पड़ेगा। देन जानते हैं हाउ टू अप्लाई, आप लोग कैसे अप्लाई करना होगा। देखिए only online application will be entertain and last date of applying online application is सत्रह मई दो हज़ार बाईस। सो आप लोग को जाना होगा W W dot R R C A T dot G O V dot in में जाना होगा and H R D openings, current openings में जाना होगा एंड आप लोग को जो एप्लीकेशन ऑनलाइन रहेगा उसमें आप लोग को अप्लाई करना होगा, क्लिक करके रजिस्ट्रेशन करना होगा एंड डिटेल्स आप लोग को सबमिट करना होगा। तो valid ID, valid mobile number आप लोग को देना होगा। एंड प्यारे दोस्तों, यदि आप लोग कहीं गवर्नमेंट या प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं तो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी अपलोड करना होगा। देखिए सारा डिटेल्स अपलोड करने के लिए डिटेल्स दिया गया है, सारा documents, recent passport size signature certificate, educational और टेक्निकल क्वालिफिकेशन वाला सर्टिफिकेट, ये सारे आप लोग को अपलोड करना होगा एंड सबमिट करना होगा। उसके बाद प्रिंट आउट निकाल के आप लोग के पास एक सॉफ्ट हार्ड कॉपी रख लीजिएगा, सॉफ्ट कॉपी का। एंड ये था आप लोग के लिए सारा डिटेल्स। यदि आप लोग को अच्छा लगा होगा वीडियो तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा एंड शेयर कर दीजिएगा। एंड चैनल को नए नए देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाना, ताकि आने वाले समय पे जितने भी नर्सिंग रिक्रूटमेंट से रिलेटेड वीडियो चैनल में अपलोड होते होते आप लोगों को सारे नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक ले take care and bye bye.